नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करेंगे पीएफ ऑफिस से आने वाले इस मैसेज के बारे में, जिसमें लिखा है dear sir madam your claim ID is under process and will be settle shortly. तो इस मैसेज के बारे में आज के इस वीडियो में हम डिटेल में बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। और वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि epfo से जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। दोस्तों वैसे तो इस मैसेज को लेकर एक डिटेल वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुका हूं, लेकिन फिर भी इस मैसेज को लेकर काफ़ी सारे पीएफ मेंबर्स के सवाल मुझे मिल रहे हैं INSTAGRAM के जरिए। सवाल ये है कि अगर ये मैसेज हमें मिला है तो क्या हमारा claim जल्दी सेटल हो जाएगा, और दूसरा सवाल ये है कि अगर ये मैसेज हमें आया है तो क्या हमारा claim सेटल होगा या फिर रिजेक्ट होगा। तो जैसा कि मैंने बताया कि इस मैसेज के बारे में मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूं और उस वीडियो में मैंने बताया था कि इस मैसेज का मतलब क्या होता है, लेकिन इस वीडियो में भी मैं आपको थोड़ा बता देता हूं कि इस मैसेज का मतलब ये होता है कि आपने जो claim सबमिट किया था वो claim अभी under process है और उस claim को हम जल्दी ही सेटल करेंगे। और ये मैसेज epfo की तरफ से सिर्फ उन्हीं पीएफ मेंबर्स को आता है जिन पीएफ मेंबर्स ने अपना online claim सबमिट किया है, वो claim सेटल नहीं हुआ है, यानी कि वो claim अभी under process में है। तो पहले बात करते हैं इस सवाल के बारे में कि अगर ये मैसेज मुझे आया है तो क्या मेरा claim जल्दी सेटल होगा। फिर हम बात करेंगे दूसरे सवाल के बारे में कि ये मैसेज अगर मुझे आया है तो क्या मेरा claim सेटल होगा या फिर रिजेक्ट होगा। तो देखिए, अगर आपको भी ये मैसेज आ रहा है और इसमें लिखा है कि आपका claim under process है और ये claim जल्दी ही सेटल होगा, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि आपका claim जल्दी सेटल हो जाए। ये मैसेज सिर्फ एक जनरल इन्फॉर्मेशन के लिए है। आपका claim एक प्रोसेस के जरिए सेटल होगा, लेकिन कई बार पीएफ ऑफिस में ज़्यादा claim सबमिट हो जाते हैं जिन्हें सेटल करने में थोड़ा वक्त लगता है, इसलिए आपको पीएफ ऑफिस की तरफ से यह मैसेज किया जाता है जिसमें कि claim सेटल होने में हो रही देरी के कारण पीएफ मेंबर्स परेशान ना हो। तो अगर आसान शब्दों में कहा जाए तो पीएफ ऑफिस से आने वाला ये मैसेज सिर्फ एक इन्फॉर्मेशन मैसेज होता है। claim जल्दी सेटल होगा या देर से सेटल होगा, इस बात का इस मैसेज से कोई भी संबंध नहीं है। अब बात करते हैं दूसरे सवाल के बारे में कि अगर किसी पीएफ मेंबर्स को ये मैसेज आता है तो उसका claim settled होगा या फिर रिजेक्ट होगा। दोस्तों मुझसे जितने भी पीएफ मेंबर्स ने इस मैसेज को लेकर बात की है उनमें से कुछ पीएफ मेंबर्स के claim जो है वो रिजेक्ट हुए हैं और कुछ पीएफ मेंबर्स के claim सेटल हुए हैं। तो अगर आपने भी online claim सबमिट किया है और आपको भी ये मैसेज आता है तो अगर आपके पीएफ अकाउंट में कोई भी गलती नहीं हुई तो आपका claim सेटल हो जाएगा। जैसे कि अगर आपने एडवांस claim किया है और एडवांस claim करते समय आपने सही एडवांस रीजन को सिलेक्ट किया है और online claim करते समय आपने सही बैंक पासबुक या चेक की फोटो को अपलोड किया है सही से, तो आपका claim सेटल होगा। अगर इनमें से आपने कुछ गलती की होगी तो आपका claim रिजेक्ट हो जाएगा। या अगर आपने full and final claim submit किया है तो अगर आपके पीएफ अकाउंट में डेट ऑफ ज्वाइनिंग और डेट ऑफ एग्जिट सही हुई तो आपका claim हंड्रेड परसेंट सेटल होगा। अगर इनमें से कुछ गलतियां हुई तो आपका claim रिजेक्ट भी हो सकता है। तो मेरे कहने का मतलब यहाँ पर यही है कि इस मैसेज के आने से आपका claim रिजेक्ट होगा या सेटल होगा, इस बात का कोई भी संबंध नहीं है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि इस मैसेज के बारे में इस वीडियो में मैं आपको और भी ज़्यादा डिटेल में जानकारी दे पाया हूँ। लेकिन अगर इस मैसेज के बारे में आपके और भी कोई सवाल है तो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं। वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक जरूर करें, चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें, क्योंकि epfo से जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी।